आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ देखो पॉलिंटिंग वेक्टर्स या वेक्टर्स रीप्रिजेंट करता है direction of energy flux in electromagnetic field मतलब इसको field सही लेते दों मतलब यह हो गया कि जो पॉलिंटिंग वेक्टर होता है वो आपको direction बताता है किसकी energy flux की जो flux है वो भी किसम है जब EM field होता है जो electromagnetic fields होता है जो electromagnetic wave के द्वारा produce किया जाता है उसका अपको direction बताता है और इसका SI unit क्या होता है SI unit होता है watt per meter square मतलब watt per meter square SI unit होगा तो मतलब अगर एक example के तोरब पर बताऊंगा आपको तो जो EM field होगा जो electromagnetic field होगा जो wave produce करेगी उसका energy flux होता है अगर field produce होगा है तो energy flux होगा उसके अंदर तो उसका जो flux होता है उसकी direction को represent करते है अपन पॉलिटिंग वेक्टर से तो इसका जो formula होता है वो important है वो बहुत जादा important है वो होता है मतलब भी हो गया कि E cross B divided by mu naught और E cross B अपको क्या देता है अपको direction of propagation देता है तो E क्या होगा? direction of propagation होगा उसी direction में होगा direction of propagation में by mu naught तो E cross B by mu naught तो अपना सही option कोँछा होगा? अपना सही option होगा E cross B by mu naught Thank you guys Classics to 12 से लेके NEED IIT जेही means और advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भर हो सा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 सुपर